दोस्तों, आपका स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel AAS horticulture and nature में। और जैसे कि हम आपके लिए खेती किसानी बागबानी इन चीज़ों के वीडियो लेकर आते हैं, तो हमारे काफ़ी दर्शक हैं जो कि जंगली बैंगन और जंगली बैंगन की प्रजातियों के हमारे वीडियो देखकर हमें बहुत सारे कॉल भी आते रहते हैं। तो आज हम शुरुआत करेंगे कि इस बीज को कैसे डाला जाए और किस प्रकार यह जंगली बैंगन विपरीत परिस्थितियों में भी अच्छे से हो पाता है और इस पर हम किस प्रकार बैंगन की ग्राफ्टिंग कर अपनी फसल को बढ़ा सकते हैं और इसकी किसानी कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम दिखाएंगे कि इसका बीज किस प्रकार डाला जाता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं, ये हमने जो रेतीली मिट्टी जिसे हम कह सकते हैं उस टाइप की ये मिट्टी लिए हुए है। जैसे कि हम आम बीज डालते हैं उसी प्रकार इस बीज को भी डालना है। और यहाँ ये हमने अच्छा सा गोबर कंपोस्ट या गोबर का खाद जो है ये ले रखा है और इसका हम मिश्रण करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये मिट्टी, सादा मिट्टी और ये गोबर खाद, तो हम इसको 80-20 के प्रतिशत में इसका इसमें मिश्रण कर देते हैं। तो ये मिश्रण करने के बाद हम इसमें जो बीज डालेंगे, तो दूसरी बात हम आपको यहाँ बता दें कि जैसे कि हम आपको बताए थे हमारे वीडियोज़ में कि जैसे कि यह जंगली जो बैंगन होता है ये मृदा जनित रोगों को ये नहीं होता, यानी मृदा जनित रोग इन पर नहीं आते। तो हम इस मिट्टी में कोई भी रासायनिक या कोई भी ऑर्गेनिक ट्रीटमेंट नहीं कर रहे हैं। जैसे कि हमने ज़मीन से उठाया मिट्टी और उसमें मिला दिया है गोबर खाद, और इसी मिश्रण को हम अब यहाँ जो सीडलिंग ट्रे हमारे पास पड़ा हुआ है, इस सीडलिंग ट्रे में हम इसको डाल दे रहे हैं। तो आप देख सकते हैं, आपने अक्सर बीज डाले होंगे तो किस प्रकार हम सीडलिंग ट्रे भरते हैं उसी प्रकार ये सीडलिंग ट्रे में हम मिट्टी डाल रहे हैं। किसान भाई चाहे तो बेड या ये वाफा जिसको हम बोलते हैं वो बना कर भी उसमें भी बीज डाल सकते हैं। तो आपको हम बता दें कि इसमें कोई भी हमने रासायनिक या कोई भी फंगिसाइड या कीटनाशक कुछ भी डाला नहीं है, क्योंकि यह जो जंगली बैंगन की प्रजातियां होती है ये रोगों से प्रभावित नहीं हो पाती, इन पर रोगों का असर नहीं होता। इसीलिए हम इन पर ग्राफ्टिंग करके अपने बैंगन की फसल लेना लेने के लिए आपको बोलते हैं। तो आज हम आपको प्रैक्टिकली बताएंगे कि देख सकते हैं आप यहाँ रियल में हमने कोई भी फंगिसाइड या कोई भी कीटनाशक नहीं डाल के इन बीजों को यहाँ आपके आगे ही डाल रहे हैं। और ये कितने दिन में जर्मिनेशन, जैसे कि इसमें हमने आपको बताया था कि कम से कम उनतीस से तीस दिन या पच्चीस से तीस दिन का ये समय लेता है उगने में, जर्मिनेशन में। तो आज हम यहाँ 22 जून चल रहा है, तो 22 जून के दिन आपको ये वीडियो आपके पास पहुँचेगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ हमने बीज अभी डालने के लिए ये सीडलिंग ट्रे तैयार कर लिया है। बाकी हम तो बाद में ज़्यादा डालेंगे, पर ये एक ट्रे के बारे में आपको हम बता दें, कुछ बीज डालकर तो इस तरह से हम जब ट्रे भरकर एक नॉर्मल मिट्टी और उसमें सिर्फ कंपोस्ट गोबर खाद डालकर तो मिट्टी का मिश्रण बनाए थे। आप चाहे तो कोकोपीट इत्यादि में भी बीज डाल सकते हैं, या जब आप बेड पर या ज़मीन पर अगर बीज डालते हो तो सिर्फ ये बात का ध्यान रहे कि आपके बीजों को कोई खा न जाए या फिर कोई बारिश के पानी वानी से वो बीज बह न जाए, इसलिए आप थोड़ा सा सावधानीपूर्वक बीजों को डाल दें। तो इसमें हम ये ऐसे छेद करके तो इस प्रकार हमने यहाँ ये गड्ढे कर रखे हैं और आप देख सकते हैं ये हम ले रहे हैं अभी जंगली बैंगन का बीज। आपने आम बैंगन के बीजों जैसा ही दिखने वाला, लेकिन थोड़ा सा छोटा और गहरा लाल कलर का ये जंगली जंगली बैंगन का जो हमारा दूसरा वीडियो है जिसमें कांटे वाली प्रजाति बताया है, उस प्रजाति का ये बीज है और इसका ही आज हम यहाँ रोपाई कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं हम हर गड्ढे में यहाँ दो दो बीज डालेंगे। जी हाँ दोस्तों, दो दो इसलिए क्योंकि इसका जर्मिनेशन बहुत कम आता है, तो हम यहाँ दो दो कभी तीन चला जाए तो ठीक, या आप जमे तक दो ही बीज इसमें डालिए। और जब आप ज़मीन पर या कोई बेड पर इसका बीज डालते हैं तब भी आप इसे थोड़ा सा लाइन से ही बोए, ताकि हर पौधा जो इसका आने वाला है हमें एक साथ एक साइज में और एक ही मोटाई में गोलाई में मिले, ताकि हम ग्राफ्टिंग के समय अच्छे से सभी तरह यानी ज़्यादा से ज़्यादा पौधे ग्राफ्ट कर सके। इसलिए आप इसे लाइन से ही बुआई करें, ऐसा हम आपसे अनुरोध करेंगे। और इसके बाद इस प्रकार से हम पूरा बीज डाल देंगे। प्रकार यहाँ हमने दो दो बीज इनमें डाल दिए हैं और इसी जो मिट्टी का मिश्रण था उसी को हम ढक दे रहे हैं। तो यहाँ ध्यान रहे कि हमारा बीज ज़्यादा नीचे न जाए, ये तीन से चार सेंटीमीटर तक ही नीचे जाए, ताकि उगने में इसे कोई दिक्कत ना हो। उसके बाद हम ऊपर से इसे मिट्टी डालकर इस पर आप स्प्रे से या कोई छलने से पानी डाल सकते हैं। और ध्यान रहे सिर्फ बीज हमारा खुला ना हो। और जैसे कि हमने आपको बताया कि यह बीज उगने के लिए एक माह तक का समय लेता है, तो थोड़ा सा हमें सब्र रखना होगा और समय समय पर इसकी सिंचाई करनी होगी। और कोई ऊपर से कोई पंछी या कोई चीज़ इसे खा ना जाए, जैसे भूमि पर हमारा डाला हुआ है, तो वह सुरक्षा आप कर लेनी चाहिए। तो इसके बाद दोस्तों आने वाले वीडियो में इस प्रकार अभी हमने डाले हैं। अब इसका जब जर्मिनेशन होगा तब अब हम इसका दूसरा वीडियो आपको लेकर आएंगे और इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। और उसी प्रकार हमने पिछले एक वीडियो में आपको जंगली टोमेटो का बीज हमने ताज़ा ही डाल दिए थे आपके आगे बिना किसी प्रक्रिया के, और आप देख सकते हैं कि अभी आठ दिन के बाद ही ये अच्छी तरह उग चुका है। यानी हम बोल सकते हैं कि जंगली कोई भी चीज़ जिनको हम आप हम आपको जो इसका सुझाव कर रहे हैं वह चीज़ हम आपको करके भी दिखाए। तो आप देख सकते हैं जंगली टमाटर का बीज बहुत जल्दी उग गया था और हमने इस मिट्टी में भी कोई ट्रीटमेंट नहीं की। सेम अभी जो हमने बैंगन का बीज डाले उसी प्रकार ये करा था। इसका थोड़ा सा बड़ा होने के बाद हम रिप्लांट करके इनके भी ऊपर कैसे टमाटर के ग्राफ्टिंग कर सकते हैं ये आपको हमारे आने वाले वीडियो में बताएंगे। इसलिए दोस्तों आपको ये हमारी वीडियोज कैसी लगती है हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और ऐसी अच्छी अच्छी जानकारी या आने वाले वीडियो में हम आपको खेती किसानी के बारे में और भी कुछ बहुत ज़्यादा बताने वाले हैं वो आपको तुरंत प्राप्त हो। इसलिए आप हमारे channel AAS horticulture and nature को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपको जल्दी से जल्द हमारी वीडियो प्राप्त हो। और हमारे वीडियो लाइक और शेयर इसलिए करें ताकि हमारा भी हौसला बढ़ता रहे और हम आपकी मदद कर सकें। धन्यवाद।